तो प्यारे बच्चों नमस्कार, उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे से होंगे और इस क्लास का इंतजार बहुत ही बेसब्री से कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, पीछे में थंबनेल देख करके आपको तो समझ आ गया होगा कि आज कुछ बड़ा होने वाला है। तो प्यारे बच्चों, हम आपको सबसे पहले बता दें कि आज बड़ा ही नहीं बल्कि आज कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। प्यारे बच्चों, हमें लगता है कि आज बिहार बोर्ड का सबसे बड़ा महामैराथन क्लास चलने वाला है। समय आपको हम आगे बताएंगे किस सब्जेक्ट का महामैराथन चलेगा, शायद आपको जानकारी होगा, लेकिन हम लोग इस वीडियो में बहुत ही विस्तार से चर्चा करेंगे आज के इस महामैराथन का, क्योंकि शायद हमें अंदर से ऐसा फील हो रहा है कि बिहार बोर्ड में अभी तक इतना बड़ा महामैराथन नहीं चला होगा जितना बड़ा शायद आज महामैराथन होने वाला है। प्यारे बच्चों, हमारा टारगेट है मैट्रिक परीक्षा में टॉपर देना। हमने शुरुआत से, जब से हमने 2023 वाले बच्चे को पढ़ाना शुरू किया, तब से हमने सिर्फ और सिर्फ एक ही लक्ष्य रखा है कि इस बार तो टॉपर Target Board से ही होगा, और हमें उम्मीद है कि जरूर Target Board के बच्चे इस चीज को सच्चाई में बदल करके दिखाएंगे। और इस सच्चाई को बदलने के लिए आप लोगों को तो मेहनत करना ही होगा, साथ ही साथ हमें भी बहुत ही ज्यादा मेहनत करना होगा। और प्यारे बच्चों, जब से हम आपसे जुड़े हैं या फिर जब से आप हमसे जुड़े हैं, ना तो हम पीछे हटे हैं मेहनत से और ना तो आप हटे हट आप पीछे हटे हैं मेहनत से, यानी कि दोनों एक दूसरे से कदम से कदम मिलाकर के चल रहे हैं। और आज एक बार फिर कदम से कदम मिलाकर के चलने की बारी है, क्योंकि आज से शुरू होने वाला है महामैराथन का दौर। प्यारे बच्चों, कहा जाता है ना कि तुम्हारा तो समय आया था, हमारा दौर आएगा। तो आज से महामैराथन का दौर शुरू होने वाला है और इस महामैराथन के दौर में हम आपको वो क्वेश्चन बताएंगे जो शायद आपको टॉपर बना दे। हम वो क्वेश्चन बनाएंगे जो शायद हमारे सपने को सच्चाई में बदल दे। हम जो बोलते हैं ना, पढ़ लो चाहे कहीं से, टॉपर होगा यहीं से, अब की बार Target Board से ही टॉपर होगा। तो शायद इस सपने को सच्चाई में बदलने के लिए आज का यह महामैराथन हमारे लिए उपयुक्त है। हमारे लिए यह महामैराथन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इस महामैराथन में हम आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही नहीं बल्कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देने वाले हैं। और सब्जेक्टिव में भी वैसा क्वेश्चन जो शायद हूबहू आपके परीक्षा में लड़ जाए। प्यारे बच्चों, हम आपको हमेशा से बोलते आए हैं या फिर आज हम खुल करके एक बार बोलना चाहते हैं कि हम आपको बिहार बोर्ड का क्वेश्चन प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं दे रहे हैं। प्रत्यक्ष रूप से कहने का मतलब कि सीधे सीधे क्वेश्चन आपको थमा देना, तो हम वो काम नहीं कर रहे हैं। बिहार बोर्ड का क्वेश्चन हम आपको प्रत्यक्ष रूप से नहीं दे रहे हैं, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे भी नहीं आज। तो आज जितने सारे भी क्वेश्चन करवाएंगे आप लोग यह मान करके चलिएगा कि सारे क्वेश्चन Bihar बोर्ड से टकराएंगे। जितना आज हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवाएंगे शायद एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा। तो यदि जिन बच्चों को हम पर भरोसा है, हम पर विश्वास है, अगर हम पर रखते हैं भरोसा, तो आज हम दावे के साथ कह सकते हैं कि आप लोग महामैराथन में जुड़ जाइएगा। और इस महामैराथन में हम आपको वो चीज देंगे प्यारे बच्चों जो शायद आपके परीक्षा में आपके ही काम आ जाएगा। तो इसलिए आज का महामैराथन का टाइम टेबल है शाम पांच बजे से। तो जितने सारे भी मैट्रिक 2023 के बच्चे हैं जो Bihar board matric परीक्षा देने वाले हैं इस वर्ष 2023 में, बस पांच छह दिन के बाद, तो उसके लिए, उन सभी बच्चों के लिए यह महामैराथन संजीवनी बूटी की तरह काम करेगा। तो प्यारे बच्चों, मेरा आपसे नम्र निवेदन है और मैं आपको आमंत्रित करता हूं अपने इस महामैराथन क्लास में। जितने सारे भी बच्चे जो बोर्ड के बच्चे हैं, जो टेंथ क्लास के बच्चे हैं, सभी को हमारा आमंत्रण है। आज शाम में पांच बजे हमारे साथ Target Board यूट्यूब चैनल पर जरूर जुड़ जाएं। और हो सके तो प्यारे बच्चों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि बिहार के हर वो बच्चे के पास यह वीडियो पहुंचे जो इस बार बोर्ड परीक्षा 2023 की तैयारी कर रहे हैं, खास करके मैट्रिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। हमने साल भर खूब मेहनत किया, जी जान लगा दिया, न तो दिन को दिन समझा, न तो रात को रात समझा, न तो गर्मी को गर्मी समझा, न तो ठंडे को ठंडा समझा, न तो बरसात में रुका, न तो थमा। प्यारे बच्चों, उसका रिजल्ट हमें चाहिए। उसका रिजल्ट हमें डिवीजन से नहीं मिलेगा, उसका रिजल्ट हमें फर्स्ट, सेकंड या थर्ड डिवीजन ला करके संतुष्टि नहीं होगा। हमें प्यारे बच्चों रैंक चाहिए, हमें प्यारे बच्चों टॉपर्स बच्चे चाहिए, क्योंकि हमारा जो स्लोगन है ना कि अब की बार तो टॉपर जरूर देंगे, इस बार तो टॉपर Target Board से ही होगा। तो इस बार का टॉपर Target Board से ही होगा, सिर्फ यह कहने से नहीं होगा, कुछ करके दिखाना होगा। और उसी चीज को करने के लिए आज का यह महामैराथन आपके लिए तैयार है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आज शाम में पांच बजे आप लोग भारी से भारी की संख्या में जुड़ेंगे। भारी से भारी की संख्या कहने का मतलब आज तक Bihar बोर्ड के किसी भी महामैराथन में उतना बच्चा नहीं जुड़ा होगा जितना हम उम्मीद करके चल रहे हैं। तो सारे बच्चे आज एक नया रिकॉर्ड कायम करेंगे। सारे बच्चे आज चाहे जैसे भी हो जाए अपने सारे दोस्तों को बुला करके ले आना, बोल देना कि चलो कॉर्पोरेट हिस्ट्री का सबसे बड़ा महामैराथन आज चलने वाला है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं कि शाम में आप लोग जरूर आइएगा, शाम में आप लोग जरूर हमारे साथ जुड़िएगा, शाम में आकर के आप लोग जरूर हमारे साथ गुफ्तगू करिएगा, शाम में आकर के जरूर आप लोग हमारे साथ क्वेश्चन का प्रैक्टिस करिएगा, शाम में आकर के जरूर हमारे साथ टॉपर्स बनने का थोड़ा सा प्रयास करिएगा और शाम में आकर के जरूर हमारे साथ अपनी परीक्षा में हमारा भी थोड़ा सा सहभागी बनाइएगा।
तो प्यारे बच्चों, आज शाम में आपका इंतजार करते हैं हम पांच बजे से। क्वेश्चन हम बार बार आपको बता रहे हैं वही होंगे जो आपके बिहार बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे, वही होंगे जो आपके बिहार बिहार बोर्ड परीक्षा के क्वेश्चन पेपर में छपे होंगे। शायद बिहार बोर्ड परीक्षा के क्वेश्चन पेपर पर छपने से पहले वह क्वेश्चन आज हमारे इस बोर्ड पर छपेगा और इस बोर्ड पर छपने के बाद ही आपका वह क्वेश्चन आपके पेपर में छपेगा। तो प्यारे बच्चों, हम सभी लोगों से यही कहना चाहते हैं कि आज शाम में पांच बजे आप लोग आना ना भूलें, क्योंकि आज का यह महामैराथन बहुत ही ज्यादा स्पेशल है। हम सच्चाई बता रहे हैं, पिछले दो तीन दिन से इतना हम ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं, इतना ही ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं, शायद हमें उत्सुकता हो रहा है, शायद हमें उत्सुकता हो रहा है कि हमारे पास जो क्वेश्चन है वो कितना जल्दी आपके पास पहुंचा दें। देर हो रही है प्यारे बच्चों, देर हो रही है, हम खुद बोल रहे हैं देर हो रही है, लेकिन अब देर नहीं होगा। जितना जल्दी से जल्दी हो सके क्वेश्चन हम आपके पास पहुंचा देंगे और आप लोग बस क्वेश्चन को याद कर लेना, क्योंकि जितना देर होगा उतना समय निकलता जाएगा। हम नहीं चाहते हैं कि अब और समय निकल जाए। कहा जाता है अभी आया सम, आया है क्या समय, समझ गए ना। कहा जाता है कि समय तो अभी तुम्हारे पास खड़ा है, देखो अभी सुयोग्य तुम्हारे पास खड़ा है, समझ गए ना। तो अभी आपके पास भरपूर समय है और इस भरपूर समय में हम भरपूर तरीके से तैयारी कराने के लिए भरपूर प्रैक्टिस के साथ और भरपूर तरीके से आपके साथ उपस्थित हुए हैं। तो प्यारे बच्चों, एकदम उम्मीद के साथ हम आज का यह महामैराथन का क्लास रखे हैं कि शायद इस महामैराथन से सीधे सीधे क्वेश्चन आपके परीक्षा में टकराएंगे। और हम जाते जाते आपसे यही कहना चाहेंगे कि प्रत्यक्ष तरीके से तो हम आपको क्वेश्चन नहीं दे रहे हैं, लेकिन अप्रत्यक्ष तरीके से एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे। अगर आपको अपने प्रिंस सर पर भरोसा है तो आप लोग पढ़ करके जाओ आज का यह महामैराथन, समझ गए ना। आज का यह महामैराथन आप लोग पूरा कर लेना। अगर क्वेश्चन छूट जाए तो फिर परीक्षा के बाद आकर के जितना कोसना है ना हमें कोस लेना, लेकिन हम जानते हैं कि कोसने का मौका हम आपको नहीं देंगे। हम जानते हैं कि शिकायत का मौका हम आपको नहीं देंगे। प्यारे बच्चों, आप लोग हमसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और प्यार में कभी भी हम शिकायत का मौका नहीं देते हैं, चाहे स्टूडेंट हो चाहे माता पिता। हम कभी भी अपने किसी भी अपने किसी भी चाहने वालों को आज तक धोखा नहीं दिया, तो शायद आप लोगों को भी धोखा नहीं मिलेगा। बहुत ही विश्वास के साथ कह रहे हैं, समझ गए ना, बहुत ही विश्वास के साथ कह रहे हैं। देखिए, हमें भी कुछ बच के बचा के चलना होता है, समझ गए ना, बहुत कुछ सोच के बहुत कुछ समझ करके चलना होता है। नहीं तो अगर आपसे इतना ही प्यार है तो आपको हम सीधे सीधे क्वेश्चन दे सकते थे। लो बाबू, क्वेश्चन हम तुम्हारे आगे रख देते हैं, तुम पूरा क्वेश्चन ही याद कर लो। लेकिन नहीं प्यारे बच्चों, पिछले साल भर से पढ़ाया किस लिए, पिछले साल भर से मेहनत किस लिए किया? आप लोगों को तो परीक्षा देना है ना। परीक्षा का अर्थ होता है दूसरों की इच्छा के बिना, अपनी इच्छा से। तो अपनी इच्छा से आप लोग जरूर बनाएंगे, लेकिन उसमें सहभागिता हमारा भी होगा। तो इसलिए आप लोगों को क्वेश्चन तो नहीं देंगे बिहार बोर्ड वाला, लेकिन एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे भी नहीं, समझ गए ना। तो सारे क्वेश्चन आपके परीक्षा में लड़ेंगे। तो आज आप लोग शाम में पांच बजे हमारे साथ जुड़ जाइएगा। बहुत बड़ा महामैराथन आज होगा, बहुत बड़ा, शायद बिहार बोर्ड का सबसे बड़ा महामैराथन आज ही होगा प्यारे बच्चों। तो शायद तो सभी बच्चों से हम जाते जाते यही रिक्वेस्ट करेंगे कि आज शाम में आप लोग आ रहे हैं ना, सारे बच्चे एक बार कमेंट करके लिखेंगे, आज शाम में आप लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, यस सर या नो सर, जल्दी से कमेंट करके बता देंगे। प्यारे बच्चों, आज का महामैराथन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बार बार हम एक ही चीज को इसलिए रिपीट कर रहे हैं ना, ताकि आपके ऊपर कुछ असर पड़े, आपको लगे कि आखिर सर बार बार एक ही चीज को रिपीट क्यों कर रहे हैं, समझ गए ना। जैसे कोई चीज याद नहीं होता है तो हम बार बार रिपीट करते हैं ना, वैसे ही प्यारे बच्चों आपको हम याद दिलाना चाह रहे हैं कि यह बहुत बड़ा क्लास होने वाला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। हम आपको पहले भी बोले थे कि एग्जाम के पांच छह दिन पहले आपको जो क्वेश्चन हम दे देंगे ना, बस उसको पढ़ करके चल जाना, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। और बस इसको आप लोग पढ़ करके चल जाइएगा, उसके बाद से फिर आपका क्वेश्चन ही नहीं छूटेगा। तो टाइमिंग आपको ध्यान रखना है शाम में पांच बजे। और प्यारे बच्चों, शाम में पांच बजे, आज चूंकि सात फरवरी है तो सात फरवरी को साइंस चलेगा। बाकी आगे का जो हमारा महामैराथन है, आठ फरवरी को सोशल साइंस का महामैराथन है, नौ फरवरी को हिंदी का महामैराथन है, दस फरवरी को संस्कृत का महामैराथन है। आप लोग बोलते हैं ना कि सर गद्यांश पढ़ा दीजिए, ये पढ़ा दीजिए, वो पढ़ा दीजिए, सब कुछ हो जाएगा महामैराथन में। और उसके बाद ग्यारह तारीख को गणित चलेगा, और ग्यारह के बाद लगातार बारह तेरह लगातार गणित चलेगा, और चौदह का तो आपका एग्जाम ही है। तो प्यारे बच्चों, समय कब पता, समय कब निकल जाएगा पता नहीं चलेगा। तो इसलिए कम से कम या चार पांच महामैराथन आप लोग कर लीजिए, उसके बाद आपके अंदर उतना हम विश्वास दिखाएंगे, उसके बाद आपके अंदर उतना विश्वास जगेगा, आप लोग खुद कहिएगा नहीं सर अब हम तैयार हैं परीक्षा हॉल में जाने के लिए, अब हमें परीक्षा हॉल में जाने का इजाजत दीजिए। और उस समय कहेंगे जाओ मेरे शेर, दहाड़ करके आना परीक्षा हॉल में से, जब तुम वापस लौटना तो तुम्हारा गर्दन ऐसे नहीं बल्कि एकदम ऐसे होना चाहिए, तुम्हारा गर्दन सेना की तरह एकदम खड़ा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम सियार की तरह आ रहे हो, वो हम देखना नहीं चाहते हैं। सिंह की तरह, सिंह की तरह दहाड़ते हुए अपने परीक्षा सेंटर से निकलना और निकल करके बोल देना Target Board जिंदाबाद, समझ गए ना, निकल करके बोल देना Target Board जिंदाबाद, मां सरस्वती की जय हो, समझ गए ना। क्योंकि प्यारे बच्चों, उस समय आपको आभास होगा कि शायद Target Board से आज हमने ना पढ़ाई किया होता तो आज हमारा क्या होता, शायद उस समय आपको Target Board का अहमियत पता चलेगा। तो इसलिए प्यारे बच्चों, और अगर कुछ बहुत थोड़ा बहुत बच जाए तो प्रिंस सर का भी अहमियत जरूर पता चल जाएगा। तो चलिए प्यारे बच्चों, मिलते हैं शाम में पांच बजे, बहुत ही जबरदस्त क्लास होगा, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त। तो शाम में पांच बजे आप लोग आना बिल्कुल मत भूलिएगा। शाम में जो पांच बजे वाला जो क्लास है ना, यह आज का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज हम संपूर्ण विज्ञान का महामैराथन क्लास लेंगे जो कि पंद्रह फरवरी के लिए होगा।
तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं पर अब समाप्त करेंगे और सभी लोगों को एक बार फिर से आमंत्रित करते हैं शाम में महामैराथन क्लास में पांच बजे से। जय हिंद, धन्यवाद।